नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको explain करने वालो अगर आपके screen recording के अंदर screen touches मतलब जो हम screen के उपर touch करते हैं अगर आपको उनको record करना है अगर आपके screen recording के अंदर नहीं हो रहा है तो उसको आप कैसे on कर सकते हो उन touches को वो सारी चीज़े मैं आपको आ सारा सा interface देखने को मिल जाएगा सो यहाँ पर दोस्तों आपको करना है कि नीचे कि सेर में scroll करते हैं और यहाँ पर आपको additional settings के अंदर चले जाने जो कि दोस्तों आप यहाँ से ना मिले तो आपको simply यहाँ पर settings के अंदर आने के बाद में उपर क्लिक करके आप यहाँ पर screen recording के उपर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह से interface देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ पर आपका जो screen recording उसको आपको यहाँ पर अपर करने के बाद आपके screen recording के उपर आपके जो screen touches है उनको भी यह record करता जाएगा I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छे समझ में आ गया होगा तो वीडियो के लिए like share and subscribe कर देना चले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर thank you so much for watching this video